नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं gk के। लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर रेगुलर क्वेश्चंस जो gk के पूछे जा रहे हैं, उन्हीं प्रश्नों में से चुनकर ये क्वेश्चंस आपके लिए लाया गया है। वीडियो आपका फ्री है, पूरा देखिए, चेक करिए क्या ये क्वेश्चंस आपसे बनते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रोज़ सुबह आठ बजे से मैं लाइव gk पढ़ाता हूं अपने चैनल पर, तो आप रोज़ मुझसे फ्री लाइव gk पढ़ने के लिए जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं 2000 gk के क्वेश्चंस के आंसर की, gk के क्वेश्चंस आंसर की पीडीएफ दे दूंगा, तो आप उसको डाउनलोड करके और पढ़ लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद, भारतीय संविधान के कितने अनुच्छेद हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर है भारतीय संविधान के ऑप्शन नंबर 448 अनुच्छेद हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान में वर्तमान में चार सौ अनु-, 448 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मशीन गन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मशीन गन का आविष्कार जो है ऑप्शन नंबर जेम्स पकल ने किया था। Very important question, option number D इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मशीन गन का आविष्कार जेम्स पकल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम क्या था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। तो दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम ऑप्शन नंबर बी गयासुद्दीन बलबन था। राइट आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, मयूर सिंहासन जिसे तख्त ए ताउस भी कहा जाता है, इस पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? तो मयूर सिंहासन जिसे तख्त ताउस भी कहा जाता है, इस पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक ऑप्शन नंबर मोहम्मद शाह रंगीला था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मयूर सिंहासन मुगल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सारण सिंचाई नहर कहां से निकलती है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो सारण सिंचाई नहर जो है ऑप्शन नंबर बी गंडक नदी से निकलती है। नारायणी नदी भी इसको कहते हैं। मध्य नेपाल और उत्तरी भारत में स्थित है ये नदी, जो कि गंडक नदी नारायणी नदी के नाम से भी जानी जाती है और सारण सिंचाई नहर जो है इसी से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्राकृतिक रबर किस राज्य में सर्वाधिक उत्पादित होता है? तो भारत में प्राकृतिक रबर सर्वाधिक उत्पादन होने वाला राज्य जो है ऑप्शन नंबर डी केरल है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। रबर के वृक्ष भूमध्य रेखी सदाबहार वनों में पाए जाते हैं। इसके दूध जिसको लेटेक्स कहते हैं, रबर तैयार किया जाता है। पेड़ के दूध लेटेक्स से रबर तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, मालगुड़ी डेज का लेखक कौन है? इनमें से क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो मालगुड़ी डेज के लेखक ऑप्शन नंबर आर के नारायणन है। ऑप्शन नंबर आर के नारायण इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो वायुयान के टायरों में हल्की होने के कारण option number D helium gas को भरते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत में भारी जल बनाया जाता है इनमें से किस जगह पर? तो भारी जल जो है इनमें से कहां बनाया जाता है? ऑप्शन नंबर बी ट्राम्बे में, राइट आंसर हो जाएगा। भारी जल हाइड्रोजन का समस्थानिक न्यूट्रीनियम का ऑक्साइड होता है जिसे डी टू ओ के नाम से जाना जाता है और इसे भारत में ट्रॉम्बे में बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। रोमांटिक नाटक कादम्बरी का लेखक कौन है? तो रोमांटिक नाटक कादम्बरी के लेखक ऑप्शन नंबर ए बाणभट्ट है, राइट आंसर हो जाएगा। बाणभट्ट इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। न्याय दर्शन से संबंधित इनमें से कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? न्याय दर्शन से संबंधित कौन है? तो ऑप्शन नंबर बी महर्षि गौतम न्याय दर्शन से संबंधित हैं, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, इंद्र कौन है? इनमें से इंद्र को इनमें से आप किस प्रकार संबंधित करेंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा इंद्र जो है निचले स्तर के लक्ष्यों का पता लगाने के लिए टू डी रडार है। ऑप्शन नंबर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू डी रडार इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहां पर हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहां पर हुई थी? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जो है ऑप्शन नंबर सी बोध गया में हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा बोध गया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गौतम बुद्ध का मूल नाम सिद्धार्थ था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया है। भारत की सिंचाई क्षमता सैंतालीस दशमलव सात आठ प्रतिशत पूरा होता है, इनमें से किससे ये सिंचाई परियोजना का ये क्षमता पूरी होती है? राइट आंसर है तो लघु एवं बृहद परियोजनाओं से भारत की ये सिंचाई परियोजना जो है पूरी होती है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। लघु और बृहद सिंचाई परियोजनाओं से भारत की ये सिंचाई पूरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। मानव शरीर में पाचन क्रिया का आरंभ कहां से होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो मानव क्रिया में पाचन का आरंभ जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B right answer है मुख से प्रारंभ हो जाता है। भोजन को चबाते समय मुख ग्रसनी ग्रसिका के माध्यम से पहुंचता है। फिर आमाशय में मश्क के आकार का मांसपेशियों का बना एक थैला होता है, उसमें जाता है। हाइड्रोक्लोरिक जैसे अम्ल जो होते हैं पाचक रस इसमें मिलाते हैं। चार घंटे तीन घंटे का समय लगता है। अनेक क्रियाओं के बाद में ये ग्रहणी में पहुंचता है भोजन का पाचन। ऑप्शन नंबर बी मुख से प्रारंभ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस ऑप्शन नंबर बी इकतीस मई को मनाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है। राष्ट्रीय भारत में राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा दी गई थी किसके द्वारा? राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? तो जनता सरकार के द्वारा रोलिंग प्लान की अवधारणा दी गई थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? लेड पेंसिल में क्या होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। लेड पेंसिल में क्या होता है? तो लेड पेंसिल में ग्रेफाइट होता है। राइट आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फलों को पकाने में काम आता है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो फलों को पकाने में ऑप्शन नंबर एथिलीन काम आता है। Right answer option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। फलों को पकाने के लिए एथिलीन का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कार्ल मार्क्स किस देश से संबंधित हैं? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। कार्ल मार्क्स किस देश से संबंधित हैं? तो ऑप्शन नंबर डी जर्मनी से संबंधित हैं Karl Marx, option number D यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अकबर के द्वारा दीन ए इलाही की शुरुआत कब की गई थी? तो अकबर के द्वारा दीन ए इलाही की शुरुआत ऑप्शन नंबर 1581 में की गई थी। दीन ए इलाही 1581 में ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर के द्वारा शुरू किया गया एक धर्म के समान धर्म था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, जातक किसका ग्रंथ है? क्या उत्तर हो जाएगा? जातक किसका ग्रंथ है? राइट आंसर क्या है? तो जातक बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। ऑप्शन नंबर बौद्ध धर्म प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। गारो जनजाति इनमें से कहां पर है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो गारो जनजाति जो है मेघालय में निवास करती है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान कैसा है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। भारतीय संविधान इनमें से अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। Right answer option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसको आत्महत्या की थैली कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी, यह अंतःकोशिकीय पाचन में भी मदद करती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम क्या था? राइट आंसर क्या है? तो दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम, राइट आंसर है मूल शंकर था। आधुनिक भारत के महान चिंतक, समाज सुधारक और आर्य समाज के संस्थापक भी हैं ये। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला जो है option number D Thane Maharashtra है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। पौंडीचेरी का माहे जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला है। गुजरात का कच्छ जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। किसने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, दालचीनी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? राइट आंसर क्या है? तो दालचीनी पौधे के ऑप्शन नंबर सी छाल से प्राप्त होती है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, छाल से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने 10 ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने 10 ऑक्सीजन प्लांट स्थापित करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कुंभ से वापस आने वालों के लिए आरटीपीसीआर अनिवार्य करा दिया है? तो कोविड नाइन्टीन टेस्ट कराने के लिए यहां पर गुजरात सरकार ने अनिवार्य कर दिया है। राइट आंसर है गुजरात सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विजडन का best cricketer of the year किसे चुना गया है? तो विजडन का best cricketer of the year जो है बेन स्टोक्स को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर नरेंद्र कोहली का निधन हो गया? तो ऑप्शन नंबर हिंदी भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार हैं नरेंद्र कोहली, जिनका हाल ही में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई किस देश की टीम को वीजा जारी करने पर सहमति हो गई है? तो बीसीसीआई ने पाकिस्तान को वीजा जारी कर दिया है, सहमत हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने ऑक्सीजन सिलेंडर के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो अपने राज्य से दूसरे राज्यों में या दूसरी जगह पर निर्यात करने से गोवा ने प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने कितने किलोग्राम वेट उठाकर नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो मीराबाई चानू ने 119 किलोग्राम का वेट उठाकर नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। हाल ही में कौन सा देश जलवायु परिवर्तन के लिए कानून लाने वाला विश्व का पहला देश बना है? तो विश्व का पहला देश जलवायु परिवर्तन के लिए कानून लाने वाला न्यूजीलैंड बना है। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में विनेश फोगाट ने कौन सा पदक जीता है? तो विनेश फोगाट ने स्वर्ण पदक जीता है। राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य सरकार ने 2022 तक सभी ग्रामीण परिवारों को नल कनेक्शन प्रदान करने की योजना बनाई है? तो राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश सरकार ने सभी ग्रामीण परिवारों को नल कनेक्शन प्रदान करने की योजना बनाई है। तो दोस्तों ये था आपका gk का 40 क्वेश्चंस का टेस्ट सेट पेपर। अगर आप क्लास में रोज आना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें। रोज सुबह 8 बजे से gk की लाइव क्लास होती है, आप मुझसे रोज लाइव सुबह सुबह gk पढ़ सकते हैं। 8 बजे से प्रतिदिन फ्री क्लास होती है। वीडियो फ्री है, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो लास्ट तक देखा है आपने, प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।